हेलो एवरीवन, आज की इस video में हम देखने वाले हैं digital marketing skill oriented practical one, जो कि सबसे आसान PRACTICAL है COMMERCE स्टूडेंट के लिए। मीन्स अगर आपको PRACTICAL एग्जाम में ये क्वेश्चन आ गया तो आप लकी पर्सन समझे जाओगे, क्योंकि ये इसमें आपको कुछ करना भी नहीं है, सिर्फ आपको एक कॉपी पेस्ट का ही काम है और उसके आंसर भी आपको इसमें मिल जाएंगे। तो चलो आइए देखते हैं। तो ये PRACTICAL है आपका कि आपको क्या करना है, आपको एक website का SEO ऑप्टिमाइजेशन रिपोर्ट जनरेट करना है, बाकी कुछ नहीं। और उसके थ्रू आपको ये सारे क्वेश्चन के आंसर आपको करने हैं। ये जो फाइव क्वेश्चन आपको दिख रहे हैं ना, इसके आंसर आपको करने हैं। तो ये आंसर आपको अपने मन से करने हैं क्या? नहीं, ये आंसर सब आपको आपके रिपोर्ट में मिल जाएंगे। इसलिए ये जो PRACTICAL है ना, सबसे आसान हो जाता है। ये PRACTICAL देखा जाए ना, एक मिनट के अंदर हो जाएगा। तो कैसे करना है, तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि आपको एक SEO ऑप्टिमाइजेशन टूल या website ओपन करनी है। जैसे SEO ऑप्टिमर नाम की website होती है। तो चलो मैं सर्च करता हूँ SEO ऑप्टिमर, ऐसे गूगल पर सर्च कर देता हूँ, या आपने SEO डॉट कॉम भी सर्च किया या SEO Optimer dot com भी सर्च किया तो टॉप में ये website आ जाएगी। ये देखो W W dot S E O Optimer dot com, ये website आपको खोलनी है, ओपन करनी है, ठीक है। तो आपके सामने ये लेआउट ओपन हो जाएगा। ये एक ऑडिट टूल है या SEO रिपोर्टिंग टूल भी आप इसे बोल सकते हो। ये क्या करता है, ये अपने website का डॉक्टर समझ लो कि ये चेकअप करके देगा कि क्या-क्या इसमें खामियां है, क्या-क्या इसमें आपको इम्प्रोवाइजेशन की ज़रूरत है। तो क्या करना है आपको, सिंपली कुछ नहीं, आपको एक website दी जाएगी आपके एग्जामिनर की तरफ से या आपके टीचर की तरफ से, उसका आपको रिपोर्ट जनरेट करना है। फॉर एग्जांपल हो सकता है कि आपकी कॉलेज की website आपको दी जाए या आपके HSC बोर्ड की website आपको दी जाए। फॉर एग्जांपल कंसिडर करो एग्जामिनर ने एक website दे दिया W W dot motion robotics dot in. ये website मुझे क्या करने के लिए दी है, ऑप्टिमाइजेशन रिपोर्ट जनरेट करने के लिए एग्जामिनर ने या आपके टीचर ने दी हुई। हो सकता है कि आपको आपके टीचर अलग website दिए, ये सिर्फ एग्जाम्पल के लिए, और कुछ नहीं करना है आपको, सिर्फ ये website टाइप करना है, ठीक है। और टाइप करने के बाद सिर्फ ऑडिट पर क्लिक करना है, हो गया आपका PRACTICAL, इतना ही था। इसके बाद ऑटोमेटिकली आपका रिपोर्ट जनरेट होना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो आप यहाँ देख पाओगे कि रिपोर्ट ऑटोमेटिक जनरेट हो जाएगा। जस्ट आपको थर्टी सेकेंड एक मिनट तक थोड़ा होल्ड करना होगा, क्योंकि ये थोड़ा टाइम लेता है, क्योंकि आप फ्री वर्जन यूज़ कर रहे हो, ट्रायल वर्जन यूज़ कर रहे हो, तो ये थोड़ा टाइम भी लेता है। आप इसका पीडीएफ भी जनरेट कर सकते हो, जो चाहे कर सकते हो। और इसके बेसिस के ऊपर आपको क्या करना है, आपको आंसर देने हैं जो पूछे गए हैं PRACTICAL में। आसान है, ठीक है। जस्ट ये लोड हो रहा है, जस्ट हम होल्ड करते थोड़ा देर, थोड़ा देर हम होल्ड करते हैं।
ये देखो thirty percent, thirty six, thirty seven, ये अभी रिपोर्ट आपका जनरेट हो रहा है। हो सकता है ये आपको थर्टी सेकेंड से लेकर एक मिनट तक डिपेंड करता है आपका इंटरनेट कनेक्शन। वैसे मेरा आज थोड़ा स्लो चल रहा है, इसकी वजह से टाइम ले रहा है। और ये देखो, और इसी बेसिस के ऊपर वो क्या करता है, रिपोर्ट जनरेट करता है। बस आपको इतना ही करना था, ठीक है। तो अब ये पूरा आपको आप बोल सकते हो कि ये रिपोर्ट जनरेट हो गया। ये जो वेबसाइट है W W dot motion robotics dot in, इसका पूरा रिपोर्ट जनरेट हो गया, ठीक है। और आप उसको पूरा देख पाओगे। तो ये देखो नीचे पूरा, आपको और कुछ करना भी नहीं है, सिर्फ इसमें आंसर आपको सर्च करने हैं। जो आंसर पूछे गए ना, इसके हिसाब से आपको उसके आंसर करने हैं। सबसे आसान वाला PRACTICAL है, आपको कुछ भी नहीं करना है, ठीक है। तो चलो फर्स्ट क्वेश्चन क्या है। फर्स्ट क्वेश्चन ये है, name of the website you are optimizing, जो टीचर ही आपको देते हैं ना, तो क्या है वेबसाइट का नाम, इसका अगर आप देखोगे नाम तो W W dot motion robotics dot com या जो आपकी वेबसाइट दी जाएगी, तो क्या होगा W W W dot motion robotics dot in. अब ये कोई क्वेश्चन है क्या? ये सबसे आसान था कि जो क्वेश्चन पूछा है उसी में आंसर है, तो ये आपने ऑप्टिमाइज कर दी, ठीक है। Whether the site has title tag, अभी हमें चेक करना है कि रिपोर्ट में चेक किया गया है कि साइट को टाइटल tag है या नहीं। तो चलो जाके देखते हैं टाइटल tag है या नहीं। अभी कहाँ मिलेगा हमें टाइटल tag, हमें थोड़ा नीचे जाके ढूंढना पड़ेगा। ये देखो title tag, you have title tag means यहाँ देखो करेक्ट का साइन आया हुआ है। तो आपको क्या करना है, इसका आंसर क्या कर देना है यहाँ, यस। इसका आंसर क्या कर देना है, यस है, टाइटल tag है, तो मैंने आंसर क्या कर दिया, यस कर दिया। Whether the site has a header tag, if yes which tag are there. आपके वेबसाइट में हेडर टैग्स है क्या, है तो बताइए कौन से कौन से है। हेडर tag आपको पता है एच वन से लेकर एच सिक्स तक होता है, ये आपको चेक करना है। तो चलो देखते हैं हेडर tag कहाँ मिलते हैं क्या हमें। ये देखो हेडर tag एच वन से S, your page is making a multiple level of header tag है, क्योंकि करेक्ट का साइन आया हुआ है ना, तो है यस। कौन से कौन से यूज़ किए हुए हैं, H two, H three, H four, H five, H six, और एच वन यूज़ नहीं किया हुआ है, मीन्स सबसे बड़ा वाला tag आपने यूज़ नहीं किया हुआ है। तो आप लिख लो, लिख लो कि किसका आंसर क्या है कि यस, और कौन से कौन से है, H two comma H three comma H four comma H five. देखो सबसे आसान है, जिसके आंसर उसी पेज में होते हैं, आपको कुछ करना भी नहीं है। डन हो गया, इसका आंसर आ गया। और आपके वेबसाइट में हो सकता है कि सारे tag प्रेजेंट हो, या अगर एब्सेंट है तो वहाँ करेक्ट के साइन की जगह ऐसे क्रॉस आ जाएगा, जैसे नीचे है ना कीवर्ड कंसिस्टेंसी के लिए क्रॉस दिख रहा है यहाँ ऐसे, तो ऐसे क्रॉस आ जाएगा। तो यहाँ देखो करेक्ट का साइन आया हुआ है और जो जो tag यूज़ हो रहा है, कितने फ्रीक्वेंसी से यूज़ हो रहा है वो भी दिखा रहा है, लेकिन इतने डिटेल्स में लिखने की ज़रूरत नहीं होती है, तो इतना ही लिखो, ठीक है।
थर्ड क्वेश्चन भी हो गया ना। Whether the image use as a alt attribute, देखो ये एग्जाम में भी, ऑनलाइन एग्जाम में भी पूछा जाता है और यहाँ भी पूछा गया है कि आपके वेबसाइट में जो इमेजेस है ना उसमें अल्ट एट्रीब्यूट यूज़ किया है या नहीं। तो चलो देखते हैं किया है नहीं। अभी ये हमें कहाँ मिलेगा, नीचे का ही तो होगा। अगर नहीं भी मिल रहा है ना आपको, आप सर्च, सर्च बॉक्स से या ढूंढ सकते हो कि कहाँ है वो। कभी कभी होता नहीं, इतना बड़ा रिपोर्ट है तो अल्ट एट्रीब्यूट में कहाँ देखूँगा। अभी देखो मुझे नीचे जाना पड़ रहा है और मुझे अल्ट एट्रीब्यूट अभी तक नहीं मिला है। हो जाएगा, मिल जाएगा हमें नीचे। अगर नहीं भी मिला ना तो कैसे ढूंढना है मैं आपको इसका शॉर्टकट मेथड बताता हूँ। ठीक है, JavaScript, alt attribute, social media नीचे, क्योंकि बहुत बड़ा रिपोर्ट होता है, दस बारह पेज का रिपोर्ट होता है, हो सकता है इसमें आपको ढूंढना डिफिकल्ट हो जाए। तो मुझे जनरली नहीं मिला तो है नहीं, क्या है इस रिपोर्ट में। मैंने फास्ट क्या करो, कंट्रोल एफ प्रेस करो और टाइप करो ए एल टी, और देखो मैंने ए एल टी टाइप किया और देखो यहाँ आ गया, क्योंकि है रिपोर्ट में, क्योंकि लेकिन दस बारह पेज का रिपोर्ट है तो, तो दिखाई नहीं दिया था मुझे। तो यहाँ देखो इमेज अल्ट एट्रीब्यूट, तो इसमें क्या बोला गया है कि नहीं, मैंने अल्ट एट्रीब्यूट का इस वेबसाइट में यूज़ नहीं किया हुआ है, जो करना होता है नहीं किया है, आपको करना चाहिए लेकिन किया नहीं। आपकी इमेज कितने अट्ठाईस इमेज मिले हैं उसमें अल्ट एट्रीब्यूट मिसिंग है। ठीक है, तो ये इसका आंसर हो गया। तो यहाँ लिख दो क्या आंसर है इसका, वेदर दे नो लिख दो, बस इतना ही है, नहीं है अल्ट एट्रीब्यूट यूज़ किया हुआ है। Okay, what is the comment about usability, means ये वेबसाइट है कितनी यूजेबल है, इसकी यूजेबिलिटी रिपोर्ट क्या है, ये हमें चेक करना। अभी ये रिपोर्ट कहाँ मिलेगा, ये अरे अभी ये ऊपर एक काम करते हैं, यहाँ ही सर्च कर देते हैं यूजा, ये देखो यूजेबिलिटी रिपोर्ट, इसका ग्रेडिंग कितना आया हुआ है, एफ एफ, ठीक है। और क्या इम्प्रोवाइजेशन दिया है उन्होंने कि your page has usability issue और आपको इसको इम्प्रोवाइज करना चाहिए, ये क्या दिया हुआ है, सजेशन दिया हुआ है। तो आप पूरा ये एज इट इज़ कॉपी कर लो, तो चाहे तो डायरेक्टली कॉपी कर लो और आपके इसमें पेस्ट कर दिया तो भी चलेगा। बाकी तो चलो यूजेबिलिटी के ऊपर आपका रिपोर्ट भी आ गया। तो कमेंट क्या है, आपको आपकी वेबसाइट को योर पेज क्या करना चाहिए, इम्प्रूव करना चाहिए यूजेबिलिटी। अभी यहाँ चलो कोई बात नहीं, यहाँ फिट नहीं हो रहा है, लेकिन आपको क्या करना होता है, लिखना होता है उधर, तो आप लिख सकते हो। यहाँ से कॉपी करना मीन्स आपको देखो मन से कुछ नहीं करना है, सब कुछ आपको रिपोर्ट में आ जाता है। है तो यस बोलो, नहीं तो नो बोल दो, वहाँ आपको अपने मन से कुछ नहीं लिखना है। तो इसलिए सबसे आसान PRACTICAL ये हो जाता है। और उसके बाद क्या करना होता है, अगर एग्जामिनर ने या आपके टीचर ने बोला ना, तो इसका सिर्फ आपको प्रिंट देना होता है दस बारह पेज का, दस बारह पेज का होता है और प्रिंट आउट अटैच करना होता है, ठीक है। डायरेक्टली यहाँ से प्रिंट करके आप वो रिपोर्ट जनरेट, या कभी-कभी ये फर्स्ट पेज का भी रिपोर्ट पूछते हैं कि चलो जो भी ग्रेडिंग है ना, जैसे on page SEO, link, usability, performance, ये जो की फैक्टर्स है ना SEO के, तो इसके आपको ग्रेडिंग लिखनी होती है। C F F F, usability के लिए क्या ग्रेड है, एफ, तो हमने वो भी लिखना होगा। यहाँ देखो स्टार्टिंग में एफ ग्रेड लिखो, वो भी लिख दो, मैं भूल गया था ऐसे। तो सबसे आसान PRACTICAL है, कुछ करना नहीं है, बस जो है वही लिखते जाओ। तो ये अगर किसी को आ गया तो समझो कि सबसे आसान PRACTICAL आपको मिला है और आप इजीली उसके आंसर लिख सकते हो। और इसके आंसर पाँच क्वेश्चन है, पाँच क्वेश्चन के आंसर आपके जो PRACTICAL एग्जाम में आंसर शीट होता है ना उसके ऊपर लिख दो और उस रन करके आपके एग्जामिनर को भी दिखाना है, प्रिंट आउट लेना है। सबसे आसान PRACTICAL है, ठीक है। और जो सेकंड वाला SOP है ना वो भी इसकी तरह ही है, ज़्यादा कुछ डिफरेंस नहीं है, ठीक है। लेकिन चलो आज का SESSION एक PRACTICAL का था, एक PRACTICAL के लिए था, तो digital marketing skill oriented practical one हमारा कंप्लीट हो गया, ये जो कि COMMERCE के स्टूडेंट का PRACTICAL है। ओके, तो चलो आज के SESSION में इतना ही था। अगर आपको कुछ डाउट है, क्वेरीज है तो कमेंट बॉक्स में मुझे मैसेज कर देना ताकि मैं नेक्स्ट video में उसे सॉल्व करूँ। ओके, तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट SESSION में, जो रहेगा हमारा skill oriented practical number two of digital marketing. तो चलो बाय एवरीवन।